Hello and welcome back to my YouTube channel मेरे प्यारे दोस्तों। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ नौ से दस बहुत ही अफेक्टिव kitchen tips जो कि आपके काम को कम करने में मदद करेगी, साथ में आपके बहुत सारे पैसे भी बचाएगी। टाइम और पैसों की बचत के लिए tips को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो फिर चलिए बिना वक्त गवाई चलते हैं हमारे आइडिया नंबर फर्स्ट की तरफ। जब भी दोस्तों हम बिस्किट का पैकेट ओपन करते हैं तो जितने बिस्किट हमें खाने होते हैं उतने हम खा लेते हैं और बाकी बचे हुए बिस्कुट को हम ऐसे ही छोड़ देते हैं, कोई भी कंटेनर में नहीं रखते हैं, जिसकी वजह से वो सील जाते हैं। तो एक हैबिट हमें ये डालनी चाहिए, जितने भी बाकी बिस्किट आपके बच जाते हैं उसे कोई भी एयर टाइट कंटेनर में डाल करके रख लीजिए। लेकिन फिर भी किसी कारणवश से जो है वो बिस्किट है ना सील जाते हैं, जो उनका टेस्ट है वो बिगड़ जाता है। अब उसके टेस्ट को कैसे मेंटेन करेंगे, उसके टेस्ट को वापस कैसे लेके आएंगे, वो tips मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहला तो ये हो गया कि आपको हमेशा बचे हुए बिस्किट को एयर टाइट कंटेनर में बंद करना चाहिए। दूसरा टिप, अगर आपके जो बिस्किट है सील जाते हैं, उसमें टेस्ट ख़राब हो जाता है, तो आपको क्या करना है, तवा को हल्का सा गर्म करना है और उस पर सिर्फ आधी मिनट तक आपको बिस्किट को पलट करके भूनना है, सिर्फ आधी मिनट के लिए। उसके बाद जो आपके बिस्किट का जो टेस्ट है ना वो वापस आ जाएगा, क्रिस्पी हो जाएंगे और जो भी आपके बिस्किट की में जो भी थोड़ा बहुत मॉइस्चराइज़र रह गया था वो ख़त्म हो जाएगा। अब इस तरह के जो कंटेनर हैं उनका क्या करें, उनको आप अपने ड्रॉर में यूज़ कर सकते हैं, अपने घर के कॉइन्स को रखने के लिए, आपकी क्लिप्स को रखने के लिए, हेयर बैंड्स को रखने रखने के लिए। इससे क्या है, जो आपका ड्रॉर है ना वो भी थोड़ा ऑर्गेनाइज रहेगा, आपको चीज़ें टाइम टू टाइम मिल भी जाएंगी और जो है ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट का ऑर्गेनाइज़र है। एक रिक्वेस्ट करूंगी, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड की हुई है, आप उन्हें जाके ज़रूर देख लीजिए। अब चलिए आइडिया नंबर टू की तरफ। जब भी हम मार्केट से जो है नमकीन लेके आते हैं ना, तो ज़रूरी नहीं होता है जो नमकीन के पैकेट्स हैं उनमें जिप लगी आए, तो हर पैकेट में तो जिप लग के आ नहीं सकती ना। तो कई पैकेट ऐसे होते हैं जिनमें जिप नहीं लगी के आती, तो उस और बहुत सारे पैकेट्स में जिप लगी आती है, जैसे कि चॉकलेट के पैकेट्स हो गए या फिर जो है नमकीन के पैकेट्स हो गए जिनमें जिप लगी आती है। उन पैकेटों को आप फेंको मत, दोबारा से नमकीन आप उसमें डाल करके रख सकते हैं और कोई भी आप बिस्किट भी उनमें डाल करके रख सकते हैं, आटा के लिए यूज़ कर सकते हैं, वेजिटेबल के लिए यूज़ कर सकते हैं। बहुत इफेक्टिव ये बैग्स होते हैं जिप वाले, आप इन्हें कभी भी मत फेंको, इनका हमेशा यूज़ करो। मैं तो हमेशा इनका यूज़ करती हूँ, मैं अपने मटर को फ्रोज़ करके इनमें रखती हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत ही कम जिप वाले बैग होते हैं, लेकिन जितने भी होते हैं ना उन सभी को मैं स्टोर करके रख लेती हूँ अपनी वेजिटेबल को रखने के लिए, नमकीन बिस्किट को वापस से रखने के लिए। तो आप भी मत फेंका करो, उन्हें रखा करो घर पे, बहुत यूज़फुल होते हैं। तो आइडिया नंबर थ्री की तरफ हम चलते हैं। देखिए इस तरह से सॉस की बोतल खाली हो जाती है, उनका क्या करना चाहिए, प्लांट्स लगा लीजिए, मनी प्लांट्स अच्छे से ग्रो होता है। नहीं लगा सकते मनी प्लांट्स तो आप इनमें दालें भर के रख दीजिए। कांच की बोतल वैसे भी मार्केट में मिलती हैं और इसी तरह की मिलती है, थोड़ा सा ही डिफरेंस होता है और वो काफ़ी कॉस्टली मिलती है।
तो मार्केट से परचेज़ करने से अच्छा है कि आप इन बोतलों का इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। मैं तो हमेशा अपने जो किचन में ना, जो एक्स्ट्रा सर्दियों में प्लास्टिक की बोतलें इकट्ठा हो जाती हैं या फिर घर में कितनी भी प्लास्टिक बोतल एक्स्ट्रा है या फिर कांच की बोतल है, उनमें मैं हमेशा इस तरह के ड्राई फ्रूट्स, दालें वगैरह रख के भर कर के रखती हूँ। इससे क्या होता है कि जो आपके ड्राई फ्रूट्स या दाल्स हैं वो ईज़िली बाहर भी निकल जाते हैं और इनमें सीलन भी नहीं आती क्योंकि ये बिल्कुल एयर टाइट होते हैं। तो इस तरह से मैं इनका हमेशा यूज़ करती हूँ, तो आप भी इस तरह से इनका ज़रूर यूज़ करें। फिर चलिए आइडिया नंबर फोर की तरफ देख लेते हैं। देखिए, हमारे पास घर में स्विच बोर्ड होते हैं, वो बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं, बच्चों के निशान लग जाते हैं हाथों के, बड़ों के भी हाथों के ऐसे निशान लग जाते हैं, दाग पड़ जाते हैं। उनको क्लीन करने के लिए ना आप इस तरह के वाइप्स का यूज़ कीजिए। मार्केट में बहुत ही सस्ते रेट में वाइप्स का पैकेट आपको मिल जाता है और वाइप्स का पैकेट आपकी स्किन से टैन हटाने के लिए तो काम करता ही है, बल्कि आपके घर की डस्टिंग करने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इससे आप अपने घर के स्विच को साफ़ कर सकते हैं। अगर आपके फ्रिज थोड़ा बहुत गंदा हो गया है तो उसको भी ईज़िली साफ़ कर सकते हैं। बहुत इफ़ेक्टिव होते हैं इस तरह के, तो आप ज़रूर से ज़रूर इस तरह के वाइप्स का अपने घर में यूज़ करें। इससे आप अपने घर की जो गंदी मिक्सी होती है ना, आप उनको भी क्लीन कर सकते हैं। तो अब चलिए आइडिया नंबर फाइव की तरफ। तो दोस्तों देखिए, इस तरह के जो शैम्पू की बोटल्स होती है ना, खाली हो जाती है, हम उनको फेंक देते हैं। तो आप इसमें ना देखिए मनी प्लांट्स, अगर आप घर को डेकोरेट करने के बारे में थोड़ा बहुत सोचते हैं ना, बिल्कुल सस्टेनेबल, तो आप ना इस तरह की बोतलों को काट करके वॉश कर करके इनमें ना मनी प्लांट्स लगा दीजिए। मनी प्लांट्स एक ऐसा प्लांट है जो आपके घर को डेकोरेट करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। बहुत जल्दी ये ग्रो होता है, पानी में भी ग्रो होता है और मिट्टी में भी ग्रो होता है। तो अगर आप इस तरह से बोतल में डाल करके मनी प्लांट्स की दो से तीन टहनियाँ भी लगा दोगे ना, तो बहुत जल्दी ग्रो हो जाएगा और बहुत अच्छा लुक आपको घर पे देने वाला है। तो इस तरह से आप इस तरह की प्लास्टिक की बोतल का यूज़ कर सकते हैं। मैं इसी तरह से यूज़ करती हूँ, तो ये आइडिया आप लोगों के साथ शेयर किया है। चलिए आइडिया नंबर सिक्स की तरफ हम देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, दिवाली के टाइम पे घर में इस तरह के कुल्हड़ आते हैं और दिए आते हैं। तो दिए हमने जैसे ही दिवाली पे चसाए और उसको फेंक दिया। फेंकिए मत, ये वाला आइडिया ज़रूर ट्राई कीजिए। क्या करना है, दियों का जो मिट्टी होती है ना, वो बहुत ही इफेक्टिव होती है, ईजिली मार्केट में नहीं मिलती है मिट्टी। तो इसका आपको बिल्कुल फाइन पाउडर तैयार करना है। एक कोई भी कंटेनर जो आपके पास एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है उसके अंदर डालना है। इसके अंदर आपको आधा कप जो है कोई भी डिटर्जेंट पाउडर जो आप यूज़ करते हो वो ऐड कर लीजिए और सिर्फ आपका एक बिल्कुल फ्री में रेमेडी बन करके रेडी हो गई है। इससे आप अपने घर के जितने भी पीतल के बर्तन हैं ना, उसको साफ़ कीजिए।
सेकंडों में आपके घर के पीतल के बर्तन ना एकदम चमक जाएंगे, ऐसा लगेगा कि जैसे बिल्कुल नया आपने मार्केट से ख़रीदा है। इससे आप अपने घर के चांदी के बर्तनों को क्लीन कर सकते हैं, पीतल के बर्तनों को क्लीन कर सकते हैं। आपकी जो कढ़ाई है वो गंदी हो गई है, साफ़ नहीं हो रही है, उसको भी आप क्लीन कर सकते हैं। अब चलिए आइडिया नंबर सेवन की तरफ देख लेते हैं। कोई भी नया बर्तन हम लेके आते हैं, उसके अंदर इस तरह से स्टिकर लगा आता है। स्टिकर को अगर हम ऐसे ही छुटाएंगे वो छुटता नहीं है और वो फैल भी जाता है, अच्छा भी नहीं लगता। तो आप किस तरह से कोई भी बर्तन का स्टिकर बहुत ईजी तरीके से हटा सकते हो, ये वाला आइडिया मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। आपको क्या करना है, आपको गैस पे कोई भी बर्तन को रखना है जिस पे स्टिकर लगा हुआ है, बिल्कुल धीमे फ्लेम पे, और आप कुछ ही देर में देखोगे ना जो ये पेपर है ना वो उधर से इस तरह से धुआं निकलने लग जाएगा, क्योंकि जो रैपर होता है ना वो जलने लगता है, तो इसलिए धुआं निकलने लगता है। बस आपको इसी टाइम पे गैस को बंद करना है और नाइफ की मदद से आपको इसको हटा देना है। बहुत इजी तरीके से रिमूव हो जाता है, सेकंडों में रिमूव हो जाता है, कोई भी मार्क आपके बर्तनों पे नहीं गिरता है। और ये वाला आइडिया आप ज़रूर ट्राई करके देख लीजिए। अगर आपके पास कोई भी घर में नए बर्तन आप यूज़ करते हैं तो इस तरह से आप उसका ईजी तरीके से स्टिकर हटा सकते हैं। तो देखिए कितनी जल्दी स्टिकर हट गया है और कोई भी निशान यहाँ पे नहीं पड़ा है। तो फिर चलिए आइडिया नंबर एट को हम देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, सर्दियों का मौसम गया, लेकिन जब भी गेस्टों की भरमार होती है ना तो तकिए हमारे घर में हमेशा कम पड़ते हैं। तो ऐसे में हमारे जो घर के तकिए हैं वो कम ना पड़े, सभी गेस्टों को एक एक तकिया मिल जाए, इसके लिए क्या करना है। तो देखिए इस तरह के जो ब्लैंकेट है, सर्दियों का मौसम तो गया ही है, तो इस तरह के ब्लैंकेट का आप यूज़ कर सकते हैं। कोई भी आपके पास पुराने कुशन कवर पड़े हैं, उसके अंदर आप ब्लैंकेट को फोल्ड करके डाल दीजिए। अगर आपके पास स्पेस नहीं है घर में ब्लैंकेट को रखने के लिए, तो आप इस तरह से ब्लैंकेट को रख सकते हैं। इससे क्या आपके घर के तकिए भी कंप्लीट हो जाएंगे, और तकिए तो घर में कितने भी हों सभी की सभी कम ही लगते हैं एक टाइम पे। तो आप अपने ब्लैंकेट का इस तरह से यूज़ कर लीजिए। मैं हमेशा अपने ब्लैंकेट का इस तरह से यूज़ करती हूँ, तो ये वाला आइडिया आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत इफेक्टिव है, उम्मीद करती हूँ पसंद आया होगा। तो अब चलिए जल्दी से देख लेते हैं हमारे आइडिया नंबर नाइन को। तो दोस्तों जैसे कि मटर का सीज़न चला ही गया है, लेकिन फिर भी कहीं कहीं मटर मिल जाती है। अब देखिए फ्रोज़न मटर को हम लेके आएंगे तो वो अगर गांव में रहते हैं तो बहुत कम मिलती है, लेकिन कॉस्टली भी मिलती है। तो इससे बचने के लिए आपको अगर ग्रीन मटर आपको मिल जाती है ना कभी भी, तो उसको ले आइए दो से तीन किलो जितना भी आप लेके आना चाहें, उसको अच्छे से वॉश कीजिए। वॉश करने के बाद उसको एक एक पतीले में ना थोड़ा सा गर्म पानी रख दीजिए। गर्म पानी रखने के बाद जब वो उसमें से हल्का सा बॉइलिंग होने लग जाए ना, उसमें आपको ऐड करना है दो चम्मच चीनी।
दो चम्मच चीनी के साथ साथ आपको यहाँ पर एक चम्मच नमक का भी ऐड करना है, जो हम खाने में खाते हैं, और इसको आपको बॉईल करना है। इसके साथ साथ आपको एक पतीले में बर्फ़ का डला हुआ पानी भी यहाँ पे लेना है, बिल्कुल चिल्ड पानी। अब क्या करना है, जब गैस का पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए ना, उसके अंदर आपको सारी मटर डालनी है। और जब सारी मटर ऊपर फूल के आने लगे ना, आपको सोच लेना है कि गैस आपको बंद करनी है। यहाँ पर एक बार भी उबाल नहीं लेके आना है। जैसे ही मटर ऊपर आई, आपको फ़ौरन गैस बंद करनी है और बंद कर करके मटर को डायरेक्ट आपको ठंडे पानी में ट्रांसफ़र करना है। ट्रांसफ़र करने के बाद आपको कोई भी कॉटन का प्लेन कपड़ा लेना है और उसके ऊपर रात भर के लिए आपको मटर को ऐसे ही छोड़ देना है। और अगली सुबह आप देखोगे ना, जो जो मटर है ना आपकी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगी होगी, बहुत ज़्यादा मुलायम। और अब आपको इस इस मटर को कोई भी एयर टाइट जिप बैग में या फिर एयर टाइट कंटेनर में रखना है। और अगर आपके पास भी जिप बैग नहीं है ना, तो मेरी तरह इस तरह के नमकीन के पैकेट का आप यूज़ कर सकते हैं। नमकीन के पैकेट को अच्छे से वॉश करना है, उसके अंदर आपको ये मटर के दाने ट्रांसफ़र करके फ्रीज़र में रखना है। फ्रिज में नहीं रखना है, फ्रीज़र में रखना है। और आपकी जो फ्रोज़न मटर है ना, वो रेडी हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ सारी की सारी kitchentips आपको काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल लगी होगी। यूज़फुल लगी है लाइक शेयर, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और आपसे बहुत जल्दी मुलाकात होगी हमारी नेक्स्ट वीडियो में। आपको पता है हमारी हफ्ते में दो दिन वीडियो आती है, मंडे और फ्राइडे।